नमस्कार दोस्तों, मैं Rupali Sharma एक बार फिर आप सबका स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel Hindi classes with Rupali sharma में। तो आज मैं आपके लिए एक कहानी लेकर आई हूँ जिसका नाम है हार नहीं मानी। ये कहानी राजा ब्रूस और मकड़ी की है। तो चलो समय को वेस्ट किए बिना कहानी को शुरू करते हैं। बहुत पुरानी बात है, स्कॉटलैंड का एक राजा हुआ करता था जिनका नाम था ब्रूस। ब्रूस बड़ा ही शक्तिशाली और वीर राजा था। उसने कई बार अपने पराक्रम से अपने शत्रुओं को हराया। ब्रूस के पास बहुत ही कम सेना थी, पर फिर भी उसे अपनी शक्ति पर पूरा विश्वास था। एक बार इंग्लैंड के राजा ने उसके राज्य पर आक्रमण कर दिया। दोनों के बीच में बहुत घमासान युद्ध हुआ, लेकिन राजा ब्रूस हार गए। उन्होंने कई बार कोशिश की, लेकिन वो हर कोशिश में नाकाम हुए। हर कोशिश उनकी बेकार चली गई और अंत में राजा ब्रूस को अपना राज्य छोड़कर एक छोटी सी गुफा में जाकर छिपना पड़ा। गुफा में जाकर राजा बहुत ही उदास हो गया। राजा ने सोचा, अब मैं क्या करूं? मैंने पूरा राजपाट खो दिया, मैंने अपनी सेना खो दी, अब मैं कहाँ जाऊं, अब मैं कहाँ रहूं? यह सोचकर राजा ब्रूस उदास हो जाता है। उदास बैठे हुए उसकी नज़र गुफा में एक मकड़ी पर पड़ती है। मकड़ी को देखकर राजा ब्रूस बहुत हैरान होता है। मकड़ी बार-बार दीवार पर चढ़ रही थी, दीवार पर जाकर अपना जाला बना रही थी। जाला बनाते हुए वह ऊपर से नीचे गिर जाती। मकड़ी फिर से कोशिश करती, फिर ऊपर चढ़ती, फिर अपना काम शुरू कर देती। मकड़ी कई बार दीवार की से नीचे गिरी, फिर ऊपर गई, फिर नीचे गिरी। ऐसा देखकर राजा ब्रूस को हिम्मत आई। राजा ब्रूस ने सोचा, जब यह छोटी सी मकड़ी बार-बार कोशिश करने पर अपना हिम्मत नहीं हार रही है, तो भला मैं कैसे हिम्मत मान सकता हूँ? मैं तो एक राजा हूँ। मैं भी इस बार हिम्मत से काम लूँगा, फिर से कोशिश करूँगा और अपना खोया हुआ राजपाट पुनः प्राप्त करूँगा। राजा ब्रूस ने यह सोचकर वापस से अपनी सारी सेना इकट्ठी की और अपने दुश्मन के ऊपर फिर से आक्रमण किया। इस बार उसने पूरे जोश के साथ आक्रमण किया और राजा ब्रूस की विजय हुई। इसी प्रकार यह कहानी ख़त्म होती है और इस कहानी से हमने जाना कि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती।